पुनर्जन्म के सिद्धांत को दुनिया के कई धर्मों के अंदर माना जाता है। भारत के अंदर भी पुनर्जन्म के अंदर विश्वास किया जाता है और यह आज से नहीं है। हजारों साल पहले से ही हमारे साधु और संत इसके बारे में जानते थे कि पुनर्जन्म होता है। हालांकि आजकल के दो अक्षर पढ़ने वाले लोग साधु संतों से अधिक ज्ञानी हो चुके हैं। खैर, भारत ही नहीं, अब तो विदेशों के अंदर भी पुनर्जन्म के ऊपर कई सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं और उनके अंदर कई सारी रियल घटनाओं का जिक्र मिलता है। यदि आपने उन किताबों को नहीं पढ़ा है तो आपको एक बार ज़रूर पढ़ना चाहिए। इसके बारे में आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं और अमेज़न से आप इनको मंगवा सकते हैं। पुनर्जन्म का मतलब यह है कि इंसान का शरीर मरता है, मगर जिस ताकत से यह शरीर चल रहा है वह आत्मा ना तो कभी मरी है और ना ही कभी मर सकती है। कहा जाता है कि जिस प्रकार से पुराना कपड़ा होने पर हम उसको फेंक देते हैं और उसके बाद नया कपड़ा धारण करते हैं, उसी तरह से आत्मा पुराने शरीर को छोड़कर नया शरीर को धारण करती है। यदि हम बात करें कि पुनर्जन्म क्यों होता है, तो इसका एक ही उत्तर है, हमारे अंदर मौजूद वासना की वजह से पुनर्जन्म होता है। हमारे अंदर कोई भी वासना यदि रहेगी तो उसको पूर्ण करने के लिए हमें पुनर्जन्म लेना पड़ता है। बिना शरीर के वासना की पूर्ति होना संभव नहीं होता है। नंबर एक, पुनर्जन्म कितने दिन बाद होता है? पुनर्जन्म कितने दिन बाद होता है? इस सवाल का जवाब नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि पुनर्जन्म के लिए कोई भी समय निर्धारित नहीं है। यह कहा नहीं जा सकता है कि आज जो इंसान मरा है उसका दूसरा जन्म इतने समय बाद होगा। कुछ आत्माओं को तुरंत ही दूसरा जन्म मिल सकता है, तो कुछ को तेरह दिन लग सकते हैं, कुछ को बारह महीने लग सकते हैं, तो कुछ को हजारों साल लग सकते हैं। यह उस आत्मा की स्थिति पर निर्भर करता है। कई घटनाएं ऐसी भी सामने आई हैं जिसके अंदर पुनर्जन्म हजार साल बाद हुआ है। अब आपके मन में यह सवाल आता होगा कि पुनर्जन्म में लंबा समय क्यों लगता है, तो इसके पीछे कई सारे कारण होते हैं और इसके ऊपर हम एक एक करके बात कर लेते हैं। नंबर दो, पहला कारण उचित गर्भ का ना मिल पाना। पुनर्जन्म में देरी होने का एक बड़ा कारण यह भी होता है कि हर आत्मा को एक अलग प्रकार के गर्भ की ज़रूरी होती है और यदि उसे उसका उचित गर्भ नहीं मिल पाता है तो आत्मा को इसके अंदर काफ़ी लंबा समय लग जाता है। जितनी उच्च कोटि की आत्मा होगी उतना ही उसको सही गर्भ मिलने में मुश्किल होगी। यह आम बात है। इसकी वजह से कई बार समय लग जाता है।
नंबर तीन, दूसरा कारण कर्म का खाली नहीं होना। आत्मा के दूसरे जन्म के लिए उसके कर्म का खाली होना काफ़ी अधिक ज़रूरी होता है। यदि आत्मा का कर्म खाली नहीं होगा तो वह अपने लिए एक उचित गर्भ को नहीं तलाश पाएगी। कर्म को खाली होने में काफ़ी समय लग सकता है। 200-300 साल भी लग सकते हैं। इंसान अपने पूर्व जन्म की यादों के साथ लंबे समय तक बिना कोई शरीर को धारण किए रह सकता है। नंबर चार, किसी खास उद्देश्य के लिए जन्म लेना। कुछ उच्च कोटि की आत्माएँ यूँ ही धरती पर आना पसंद नहीं करती हैं। वे आत्माएँ तब धरती पर आती हैं जब उनको कोई खास कार्य करना होता है। इसलिए वे हजारों लाखों सालों तक बिना किसी शरीर के धारण किए ही रहती हैं। नंबर पाँच, राहुल का बारह साल बाद पुनर्जन्म। दोस्तों, इस घटना के बारे में आपने भी सुना होगा। दस साल का राहुल अपने पुनर्जन्म के बारे में सबको बता रहा है। यह मामला एक समय चर्चा का विषय भी बना था। कहा जाता है कि जब राहुल तीन साल का था तो उसको अपने पिछले जन्म की सारी घटनाएँ याद आ गई थी। हरियाणा के पलवल जिले का यह रहने वाला है। यह गांव गड्डी पट्टी का है। और राहुल बताता है कि पास के बंसवा गांव के अंदर उसका पूर्व जन्म था और पूर्व जन्म के अंदर उसका नाम धनराज था। एक ट्रैक्टर हादसे के अंदर उसकी मौत हो चुकी थी। मरने के बाद वह बारह साल तक इधर उधर भटकता रहा, लेकिन उसको कहीं पर जगह नहीं मिली। राहुल के पिता राजेश का कहना है कि उनकी बहन कश्मीरा की ससुराल भिड़ूकी गांव में है। एक दिन वो राहुल को साथ लेकर भिड़ूकी गांव अपनी बहन के पास जा रहे थे। तब राहुल ने बताया कि उसका गांव पास में ही पड़ता है। तब तो उसकी बहन ने उसकी बातों को अनसुना कर दिया। बाद में बच्चा जिद करने लगा तो फिर वापस आते समय वह बांसवा गांव के पास पहुंचा तो वह जिद करने लगा कि वह वहां पर जाएगा। उसके बाद जब वे बांसवा गांव पहुंचे तो वह खुद ही मोटरसाइकिल से उतर गया और अपने पुराने परिवार के पास जा पहुंचा और वहां पर उसने सभी को एक एक करके पहचान लिया। राहुल ने 45 साल की महिला को पत्नी बताया और आज इन दोनों परिवारों के बीच एक अनजाना रिश्ता हो चुका है। खैर, यह सिर्फ एक ही घटना नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारी घटनाएं आती रहती हैं, लेकिन सभी घटनाओं में यह बात देखने को मिलती है कि अगले जन्म का कोई भी समय नहीं होता है, जैसा कि हम आपको ऊपर बता चुके हैं।